नमस्कार, Ghamasan Health tips में आप सभी का स्वागत है। सभी लोग हाथों और बालों में मेहंदी लगाते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि मेहंदी हमारी सेहत के लिए भी उतनी ही अधिक फायदेमंद होती है और कई बीमारियों से लड़ने के काम भी आती है। माइग्रेन के जिद्दी दर्द से छुटकारा पाना है तो तुरंत मेहंदी का उपयोग करें। जानिए मेहंदी के अनेक फायदे।
इस भागदौड़ और तनाव भरी ज़िंदगी में ज़्यादातर लोगों को सिर में दर्द की शिकायत रहती है, जो कि बार-बार होने पर माइग्रेन का रूप ले लेता है। माइग्रेन का दर्द साइलेंट किलर की तरह अचानक से अटैक करता है, जिससे सिर के आधे हिस्से में असहनीय दर्द होने लगता है। कुछ लोगों में माइग्रेन का दर्द सिर के बीच वाले हिस्से में भी होता है। माइग्रेन में मेहंदी बहुत काम आती है। इसके लिए रात में 200 ग्राम पानी में 100 ग्राम मेहंदी के पत्तों को कूट कर भिगो लें। सुबह के समय इसे छान कर पिएं। इससे माइग्रेन की समस्या पूरी तरह दूर हो जाती है। चर्म रोग को जड़ से खत्म करने के लिए मेहंदी के पेड़ की छाल का काढ़ा बनाकर इसका खूब सेवन करें और इसका सेवन कम से कम 40 दिनों तक लगातार करें। लेकिन इस बात का ध्यान ज़रूर रखें कि आपको इन दिनों में अपनी त्वचा पर साबुन का प्रयोग कभी नहीं करना है। उक्त रक्तचाप से परेशान लोगों के लिए मेहंदी किसी दवा से कम नहीं है। मेहंदी के ताज़े पत्तों को अच्छे से पीसकर उसका लेप अपने पैरों के तलवों और हाथों में लगाएं। इससे आपको उक्त रक्तचाप में फ़ायदा मिलेगा। आधा लीटर पानी में 50 ग्राम मेहंदी के पत्तों को पीसकर मिलाएं और फिर इसे उबाल कर उबलने दें और जब 100 ग्राम पानी बच जाए तो इसे छान लें। इसको गुनगुना करके ही रोगी को पिलाएं। इस उपाय से गुर्दे के रोग बहुत जल्द ठीक हो जाते हैं। माइग्रेन के दर्द से तुरंत छुटकारा पाने के लिए आप मेहंदी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके लिए मेहंदी का लेप लगाकर सिर पर लगाएं। इससे कुछ ही देर में आपका दर्द दूर भाग जाएगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.